बिस्मिल्ला है रोमानिवरहीम असलाम अलेकुम वेलकम बेक माई योटीब चैनल श्मीन स्टिचिंग आईडियार्स तो वीवर्स कैसे हैं आप सब वीवर्स आज आपने वीडियो लास तक वहुच करने हैं मैं आपके साथ बहुत ही खुबसूरत सा स्लीव डिजाइन और और पिर देए जाएंगी और मैंने एक मताद़ माय चैनल गर्कुम आए पर पर उसके बाद धार्स आएंगे पर इसके बाद फिलावर रिखे तो मैं आपको एक बात बता फ़्लावर रखा है तो औरमंने साथ साथ बार ना एक्विल होगा हमें लिए थोड़ी कि लीम को पत्त्त बें है यह औरगेंदा फैब्रिक है तो इसके उपर हम चारो दरफ शुड़ से करते हुए मतलब पेस्ट कर लेंगे अज और नी करेंगे तो यह देखे मैंने ऑपझ्छे ऑपर डोरि को अटैच करना मितलब तो बहुत यखकुबसूरत जंग स्लीव डिजण ready करेंग तो बॉफंग वसक्तों यहां मुझे यहां सब मैं इक प्ल्वन पर अप्लाइब यह बहुत ही झूबसूरत लगेगा तो इसी तरिके से रखाएंगी पर से कीजिए पिर उसके बाद सोल्डरिंग ऐरें से कट कर दीजिए तो बहुत ही खुबसूरत लगेगा आपका दुबट्टा यह देखे हमारा यहां वन फ्लावर कंप्लीट हुआ यहां पर मुझे आपको यह बताना है कि पहले हम एक साइड जो है फ्लावर की रेडी करेंगे त सेकंड फ्लावर का हाफ पैट्रन वो डॉर का रेडी करेंगे सटिच करेंगे तो उसके बाद भी रम बैक आएंगे हमारे सेकंड फ्लावर की लिफ्लों हैं ढार स्टिच कररे हैं तो यह डोरी जो है आप एक और तरीके newer सब्स्लावdar कि सब्स्क्क देलिए ऑपकर दा इस तरार डॉरी को स्टीच कर सकते हैं तो ये मेरे पास मेरी शयर्ट में फ्लावर थे इसी तरीके कि आपके पास भी हो तो आप कर सकते हैं चाहें तो आप मार्किट। बाई भी कर सकते हैं तो यह मैंने पहले कट किया है सोल्डिंग आइरन से इसको साइडों से अच्छे से नीट कर लोंगी मैं यह देखें तो सोल्डिंग आइरन से देखें मैं इसको अच्छे से नीट कर रही हूं इस तरीके से नीट करते हुए अपने हाथ को बचाते हुए कर लेना है हमें अच्छे से नीट करके फिर हम इसको मशीन के साथ ही स्टिच करेंगे इन फ्लावर के दरम्यान में तो जो फ्लावर की नीटनस है और भी खुबसूरत हो जाएगी नीट बनेंगे हमारे इस पत्ती को अटैच करने के बाद फ्लावर तो देखें मैं इसको ड्र सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए मेरे चैनल को क्यूंकि आपको इसी तरीके की अच्छे सी वीडियो देखने को मिलती रहेंगी तो देखें मैंने प्लावर के ओपर इस पत्ती को अटैच कर लिया है तो अब हम स्टिच कर लिया है त सब्सक्राइब आइरन से सिरफ ये जो है फैब्रीं कि रिमूव करना है तो यह देखें पेपर हमारा साथ की साथ वैसे ही में रिमूव तो बहुत ही खुब्सूरत हमारा डिजाइन रेडी होगा पेपर होने के बाद तो असल रूक हमारे जो है डिजाइन की नजर आएगी हमें तो जहां से आपको लगे कि आपका जो फैब्रिक है अभी कट सभी से नहीं हुआ है तो सोल्डिंग अपने पास रखिए और इसको हल बहुत ही खुब्सूरत हो नजर आएगी तो विवस अब साइडों से हमने जहां से आपको लगे कि सही से कपड़ा रिमूव नहीं हुआ है तो आप सौल्डिंग आइडन से दुबारा से रिमूव कर लीजिए तो यह देखे मैंने पेपर बैक साइड से रिमूव कर लिया ह है बहुत ही खुब्सूरत लग रहा है तो आप इसी तरीके से अगर रेडी करना चाहें तो कर सकते हैं तो कलर कंट्रासिंग बहुत ही एहमियत रखता है हमारे डिजाइन में तो देखे मैंने का पिंक के साथ तो यह कलर बहुत ही प्यारा लगेगा तो इसलिए मैंने करते हो इतना करते हो तो उसके लिए सब्सक्राइब 則 लेक ग्रूली नहीं मदद के हम इन फ्लावर्स को अटेच करेंगे तो विजियो को लाइक जरूर किया कीजिए और कॉमेंट भी प्यारा सा कर दीजिएगा और में वीडियो आज की कैसी लगी आपको ये भी लाजमी बता दीजिएगा तो डोरी डिजाइन हमने आज रेडी किया है बहुत ही खुबसूरत लग रहा है मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा स्टिच होने के बाद कंप्लीट हो गया है तो कैसा लगा आपको इसका फाइनल लुक और ब्लू के साथ तो पिंग कलर का कंट्रास आप देख ही सकते हैं कैसा लग रहा है बहुत ही खुबसूरत लग रहा है लाइट के साथ डार्क कंट्रास तो देखें स्लीव पर पहना आज का मेरा ये डिजाइन तो आपने कॉमेंट में लाजमी बताना है तो आप लोग मुझे प्यारे से अच्छे से कॉमेंट करके बताईएगा तो वीवर्ज अब नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छा ही लेकर आने की कोशिश करूंगी तो तब तक के लिए अपना और बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा और आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी मुझे यकिन है आपको बहुत पसंद आने वाली है ये वीडियो तो वीडियो को लाइक करके जाएगा लाहाफीज